How to fix
OnePlus 7 Pro.
GPS not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में जीपीएस प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपका जीपीएस काम नहीं कर रहा है, जीपीएस अच्छे से लोकेशन नहीं बता रहा है, ठीक है, जीपीएस के रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो दोस्तों आप इस वीडियो को देखिए अंत तक और जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो करें, ठीक है। मैं आपको कम से कम दोस्तों पाँच छः से छः सॉल्यूशन यहाँ पे देने वाला हूँ, जिसके मदद से आप अपने प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिले। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, अगर आपको जीपीएस के प्रॉब्लम है तो जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर। उसके बाद आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना है आपका लोकेशन। लोकेशन पे जाए, लोकेशन को ऑन करें। लोकेशन ऑन करने के बाद दोस्तों आपको हाई एक्यूरेसी लोकेशन इनेबल करना होगा, ठीक है। तो कैसे इनेबल किया जाते हैं यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो कुछ इस प्रकार का ऑप्शन है यहाँ पे, गूगल ऑन लोकेशन एक्यूरेसी, तो ये सेटिंग आपका इनेबल होना चाहिए, ठीक है, गूगल लोकेशन एक्यूरेसी। तो इससे दोस्तों आपको लोकेशन का जो एक्यूरेसी है वो अच्छी खासी मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे है गूगल शेयरिंग वगैरह का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, गूगल हिस्ट्री, तो ये सारे सेटिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये है दोस्तों आपका कुछ सेटिंग्स। तो हाई एक्यूरेसी यहाँ पे आपको ऑन कर देना है, गूगल लोकेशन एक्यूरेसी इसको जो है ओपन कर देना है। और दोस्तों आपके मोबाइल पे मोबाइल डेटा या फिर वाईफाई दोनों में से कोई भी ऑन होना चाहिए। अगर मोबाइल डेटा का प्रॉब्लम है तो उसका भी आपको हमारे ही चैनल पर वीडियो मिल जाएगा, तो मोबाइल डेटा का सॉल्यूशन आप यहाँ पे फॉलो कीजिए, ठीक है। अगर मोबाइल डेटा में प्रॉब्लम है, अगर वाईफाई यूज़ करें, वाईफाई प्रॉब्लम है तो उसका भी सॉल्यूशन हमारे ही चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है। तो बात ये है कि आप जब लोकेशन यूज़ करते हैं तो मोबाइल डेटा या फिर वाईफाई आपको चाहिए होगा, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों यूज़ करके देखें, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते तो स्क्रॉल डाउन करें, सिस्टम पर जाए, रीसेट पर क्लिक करें, reset WiFi mobile and Bluetooth पर क्लिक कीजिए। रीसेट सेटिंग पर दबा के आपको मोबाइल पासवर्ड वगैरह भर देना है और मोबाइल सेटिंग को रीसेट कर देना है। नेटवर्क सेटिंग रीसेट करने के बाद दोबारा से ट्राई करके देखिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करें। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करना है, पावर ऑफ के स्विच को दो सेकेंड क्लिक करके रखना है, ओके कर देना है। जैसे ही ओके करेगा मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा, बंद हो गए अपने आप ओपन हो जाएगा। ठीक है, मोबाइल बंद हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद चेक करें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों सेटिंग पर जाएं, स्क्रॉल डाउन करें, सिस्टम पर क्लिक करें और मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। जैसे ही दोस्तों आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा, आपका लोकेशन का एक्यूरेसी अच्छा हो जाएगा। ठीक है, लोकेशन प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप जो है जीपीएस प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.